Power grid corporation India limited ने अपने बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दी है। कंपनी ने वन इस टू थ्री के रेशियो में बोनस इशू किया है, यानी कि अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के तीन शेयर्स होंगे तो कंपनी आपको एक बोनस शेयर देगी और आपके पास टोटल नंबर ऑफ़ शेयर्स चार हो जाएंगे। तो कंपनी आपको हर तीन शेयर्स पर एक बोनस शेयर देगी। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के छः शेयर्स होंगे तो आपको दो बोनस शेयर्स मिलेंगे, लेकिन अगर आपके पास पाँच शेयर भी होंगे तो भी आपको एक ही बोनस शेयर मिलेगा। तो आपके पास तीन के मल्टीपल पर जितने भी शेयर होंगे उतने आपको बोनस शेयर्स भी दिए जाएंगे। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के तीन शेयर्स होंगे तो आपको एक बोनस शेयर मिलेगा, छः शेयर्स होंगे तो आपको दो बोनस शेयर्स मिलेंगे, अगर नौ शेयर्स होंगे तो आपको तीन बोनस शेयर्स मिलेंगे, अगर आपके पास बारह शेयर्स होंगे तो आपको चार बोनस शेयर्स मिलेंगे। तो आपको इसी तरह से कैलकुलेट करना है, फ्रैक्शनल शेयर्स को काउंट नहीं किया जाएगा। कंपनी ने इस बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट 12 सितंबर 2023 फिक्स की है, जो ट्यूसडे है। और चूंकि इस शेयर की सेटलमेंट टी प्लस वन बेसिस पर होती है तो ये शेयर 12 सितंबर 2023 को ही एक्स बोनस होगा। तो अगर आप बोनस शेयर्स चाहते हैं तो आपके लिए इस शेयर की बाइंग की लास्ट डेट 11 सितंबर 2023 है। और अगर आप इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं और आप बोनस शेयर्स चाहते हैं तो आपको अपने शेयर्स को 11 सितंबर 2023 तक होल्ड कर ही रखना होगा, तभी आप बोनस शेयर्स के लिए एलिजिबल होंगे। यहाँ मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि 12 सितंबर 2023 को आपको प्री ओपनिंग में ही इस शेयर में 25% का, लगभग 25% का एडजस्टमेंट दिखेगा या गिरावट दिखेगी। तो आपको इस गिरावट से बिल्कुल घबराना नहीं है, क्योंकि ये कोई गिरावट नहीं होगी, ये एकमात्र प्राइस एडजस्टमेंट ही होगा। तो अगर हम लोग इस शेयर के आज के करंट मार्केट प्राइस को कंसिडर करें जो दो सौ चालीस रुपये के आसपास है, तो एक्स बोनस होते इस शेयर का प्राइस एक सौ अस्सी रुपये के आसपास हो जाएगा। यहाँ मैंने आपको करंट मार्केट प्राइस उदाहरण के तौर पर समझाने के लिए लिया है। इस बोनस इशू के बाद, मतलब एक्स बोनस होते इस शेयर का प्राइस क्या होगा, ये एक्स बोनस से पहले वाली क्लोजिंग प्राइस पर डिपेंड करेगा, यानी कि 11 सितंबर 2023 के क्लोजिंग प्राइस पर डिपेंड करेगा। तो दोस्तों, इस बोनस इशू के बाद आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स तो बढ़ जाएंगे, लेकिन इस शेयर प्राइस में प्रोपोर्शनेट गिरावट होगी, तो आपके होल्डिंग के वैल्यू में कोई चेंज नहीं आने वाला है। तो इमीडिएटली आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, लॉन्ग टर्म में आपको इस बोनस इशू का फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि जब बोनस इशू होगा और प्राइस एडजस्टमेंट होगा तो इस शेयर की लिक्विडिटी बढ़ जाएगी, इससे भी आपको फ़ायदा हो सकता है। और कंपनी अगर फ्यूचर में बायबैक लाती है या डिविडेंड देती है तो भी आपको इसका फ़ायदा होगा, क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ़ शेयर्स बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।